Hello friends, welcome to my channel visa guide. Visa guide देखने वाले आपसे फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। अभी जो मेरे पास लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आया है वो Thailand का। अगर आप भी Thailand घूमना चाहते हैं, Thailand जाना चाहते हैं, काफ़ी दिनों से Thailand अपना बॉर्डर बंद किया था। इंडियंस की जो सबसे फेवरेट जगह है पूरी दुनिया में कहीं घूमने के लिए तो Thailand है। तो अगर आप Thailand जाना चाहते हैं घूमने के लिए, क्योंकि कम पैसे में अच्छा घूमें तो वह है Thailand. तो अगर आप जाना चाहते हैं Thailand घूमने के लिए तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए। इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा प्रोसेस बता दूंगा, कैसे आपको Thailand जाना है, कैसे आपको वीज़ा लेना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं Thailand जाने के लिए और वीज़ा लेने के लिए। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, फर्स्ट टाइम आप इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, तो बेल का बटन उसे क्लिक करिए और लाइक पहले कर दीजिए, वीडियो बाद में देखिए। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आपको Thailand जाना है तो Thailand फ़िलहाल आप वीज़ा ऑन अराइवल मत लीजिए, आप एम्बेसी से जाके आप वीज़ा ले सकते हैं और बहुत ही आराम से, बहुत ही ईज़िली, बहुत ही स्मूथ आपको Thailand का जो वीज़ा है वो आपको मिल जाएगा। तो आप जितनी भी एम्बेसी है, आप किसी भी कंट्री में रहते हैं, आप Thailand का वीज़ा ले सकते हैं और Thailand का वीज़ा लेने के बाद आप ट्रेवल कर सकते हैं। जिन कंट्री में वीज़ा ऑन अराइवल है, जिन कंट्री में वीज़ा नॉट रिक्वायर्ड है, और है बहुत सी कंट्री है जहाँ के लोग Thailand जाते हैं तो उनके लिए वीज़ा नॉट रिक्वायर्ड है, तो उनको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इंडिया के हैं या आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो आपको एडवांस वीज़ा ले लें तो ज़्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। वीज़ा कैसे मिलता है वो मैंने कई वीडियो में बताया है, आप कहेंगे तो मैं बना भी दूंगा। तो फ़िलहाल ये टॉपिक नहीं है कि वीज़ा आपको कैसे लेना है। वीज़ा बहुत ईजिली प्रोसेस है, पासपोर्ट सिक्स मंथ तक वैलिड, होटल की बुकिंग, वो सारी चीज़ें हैं, मैं आपको बता दूंगा अगर आपको इंपॉर्टेंट लगेगा। अगर आपको नहीं पता है कि Thailand का वीज़ा कैसे लेते हैं तो वी एफ एस से आप ले सकते हो, वी एफ एस में आप एप्लीकेशन कर सकते हो Thailand का वीज़ा। तो अभी जो अपडेट ये है कि Thailand अगर आप जाना चाहते हैं तो इनकी शर्तें क्या-क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इनका जो कोविड टेस्ट है वो सेवेंटी टू आवर्स पहले आपको डिपार्चर, आप जब डिपार्चर हो रहे हो उससे पहले सेवेंटी टू आवर्स पहले इनका R T P C R test आपको निगेटिव दिखाना पड़ेगा। उसके बाद जब आप Thailand पहुँचेंगे तो फिर आपका एक R T P C R test होगा और वो भी वो देखेंगे। उसके बाद आप वहाँ पे तीन दिन के बाद, तीन से चार दिन के बाद आपका फिर से एक कोविड टेस्ट होगा। तो इन्होंने तीन टेस्ट मांगा है अगर आप जा रहे हो Thailand घूमने के लिए, तो तीन टेस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। आपके पास जो वैक्सीन आपने लगवाया है, जो सर्टिफिकेट आपको मिला है, उस सर्टिफिकेट को आपको दिखाना पड़ेगा। और इंश्योरेंस का जो मिन-, जो मिनिमम कवरेज है वो आपका fifty thousand U S dollar medical expense के लिए, मतलब जो भी आप इंश्योरेंस लें उसकी जो प्रीमियम है उस पर जो आपको जो कवरेज मिले वो फिफ्टी थाउजेंड यू एस dollar, ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, मिनिमम आपको इतना मिलना चाहिए। और उसके बाद होटल का जो बुकिंग है, रिजर्वेशन है कंफर्म, वो भी आप लगा सकते हो।
एक से दस दिन, पाँच दिन, जितने दिन आप रुकोगे, तो वो होटल की बुकिंग इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आपको लगाना है। इससे पहले आप Thailand जाते हो, आपको आपको वीज़ा मिल गया, लेकिन Thailand जाने से पहले सबसे इम्पोर्टेंट है आपको वहाँ डिपार्चर करने से पहले, Thailand जाने से पहले आपको एक पास लेना पड़ेगा। तो उस पास कैसे लेना है, एक वेबसाइट है, मैं आपको ये आप लिंक देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो वेबसाइट है इसका नाम है, ये वेबसाइट है T P dot consular dot government dot T H. इस वेबसाइट पर जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट्स रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आपको इस डॉक आपको इस वेबसाइट पर जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो आप Thailand आपको Thailand जाने से पहले इस वेबसाइट पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करना है इस वेबसाइट पर जाके, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा अगर आप नहीं कर पाए तो। फ़िलहाल मैंने वेबसाइट बता ही दिया, T P dot consular dot go dot T H. इस वेबसाइट पे आपको सात दिन पहले, मतलब आप जा रहे हैं तो तीन चार दिन पहले आपको ये जो वेबसाइट है यहाँ पर आपको जाके अपने डॉक्यूमेंट्स जो जो रिक्वायर्ड हैं, मैंने तो आपको बता ही दिया। वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपका लगेगा, आपको इस साइट पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसमें आपने जो इंश्योरेंस कराया है, जो कवरेज जो आपको इंश्योरेंस मिला है, जो पीडीएफ आपको मिला है वो आपको लगाना है। और उसके बाद आपका जो आपने जो होटल बुक किया है वो आपको यहाँ पर लगाना है। और थाई वीज़ा, Thailand का वीज़ा, अगर आपका पासपोर्ट एलिजिबल है, वीज़ा नॉट रिक्वायर्ड है, तो आपको वीज़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रजिस्ट्रेशन में आपको लगाना पड़ेगा। जैसे आप हांगकांग जाते हैं तो एक रजिस्ट्रेशन करते हैं, उसी तरीके से एक रजिस्ट्रेशन भी आपको करना है। वीज़ा है ठीक है, लेकिन आपको रजिस्ट्रेशन कराना ही पड़ेगा। तो बाकी जो जब बाकी आपको तीन R T P C R test देना पड़ेगा। फर्स्ट जब आप यहाँ से निकलेंगे, आप जिस कंट्री में वहाँ से आप निकलेंगे तब, उसके बाद Thailand पहुँचेंगे तब, उसके बाद एक R T P C R test आपको और कराना पड़ेगा। तो ये सब आपको घूम आपके घूमने के लिए है। अगर आप वहाँ घूमना चाहते हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे और इस तरीके से आप जा सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो Like Share Subscribe ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद।